आज की क्लास में हम लोग 11th class के chapter 3 के 3.1 एक्सरसाइज का solution करने वाले हैं। देखिए इसमें फर्स्ट क्वेश्चन में आपका आने वाला है degree measure to radian measure convert करना। इसमें टोटल 4 क्वेश्चन हैं, हम इन्हें काफ़ी इजी कंसेप्ट द्वारा solution करने वाले हैं। बहुत ईजी है, चलिए इसका solution करते हैं। Question number 1, 25 degree given है डिग्री, आपको क्या चाहिए रेडियन। तो भाई आपके पास रेडियन मेजर के बारे में हमने एक फार्मूला को लिखवाया हुआ है, उसी को देखेंगे। हमें आप, आप, हमने आपको सिखाया था इसमें कि जो, जो भी रेडियन का हम बात करें, जिस किसी भी मेजर का हम बात करते हैं, उसको टोटल अमाउंट को हमें हमेशा न्यूमरेटर यानी कि बटा के ऊपर लेना होगा। और जी जो भी क्वेश्चन हमारे पास दिया हुआ रहेगा, यानी कि जिस मेजर में गिवन रहेगा, उसके टोटल मेजर से हम डिवाइड करेंगे। जैसे कि रेडियन मेजर चाहिए तो 2 पाई हमें हमेशा ऊपर लेना होगा। डिग्री गिवन है, इसका मतलब है कि डिग्री का टोटल वैल्यू 360 डिग्री नीचे लेना होगा, और जो गिवन डिग्री मेजर है ना, इससे हम मल्टीप्लाई कर लेंगे। अब इजीली कट करा लीजिए, आपका बनने वाला है। 5 से कट कराइए, 5 हो गया, 5 से इसको कट करा दीजिए तो ये आपके पास आने वाला है। हम्म, तुरंत कट कराएंगे हम लोग तो यहाँ से हमें मिलने वाला है seventy five, seventy four, seventy two degree, seventy two यहाँ से मिलना है, और यहाँ से इसको कट कराएंगे तो हम 36 मिलने वाला है। इसका मतलब पाई अपॉन 36 ये क्या बन गया गया आपके पास, ये, ये रेडियन आने वाला है। ठीक है, ये आपका आंसर आ गया, पाई अपॉन 36 रेडियन आ गया आपके पास। ठीक है, अगला सेकंड क्वेश्चन जो इसका गिवन है माइनस फोर्टी सेवन डिग्री थर्टी मिनट। रुक जाइए, यहाँ पर जो क्वेश्चन का कंसेप्ट है वो कंप्लीट आपके पास डिग्री नहीं है, कुछ डिग्री है और कुछ रे-, आपके पास मिनट है। चलिए इसे कन्वर्ट करते हैं, माइनस बाहर कर दें, 47 डिग्री प्लस 30 मिनट अपॉन में 60 मिनट, यह आपका बन जाएगा कंप्लीट डिग्री बनने वाला है। अब यहाँ से कट कराइए one upon two, and finally आपके पास जो डिग्री वैल्यू आने वाला है वो 95 अपॉन में 2 डिग्री। अब जब आप इसको कन्वर्ट कीजिएगा रेडियन में, रेडियन मेजर में अगर आप इसे कन्वर्ट कीजिएगा तो काफ़ी आसान है, 2 pi upon three sixty degree into ninety five upon में 2। अब आप यहाँ से क-, कैंसिल करा सकते हैं, 5 टाइम्स में 9 और 5 टाइम्स में 72। फाइनली आपका रिजल्ट क्या आ गया 19 पाई अपॉन 72, ये आपका रेडियन हो गया कंप्लीट। बस वन बाय वन सभी कंसेप्ट आसान है, इसलिए हम लोग कर सकते हैं। वहीं से क्वेश्चन नंबर थर्ड आपका पास आने वाला है दो, two four, two hundred forty degree. अब जब इसको हम लोग रेडियन मेजर में कन्वर्ट करेंगे ना तो ये काफ़ी आसान है।
बिल्कुल आसान है, बिकॉज फिर वही काम करेंगे, टोटल रेडियन का ऊपर वैल्यू एंड टोटल डिग्री नीचे, और 240 से हम इसमें मल्टीप्लाई करने वाले हैं, कैंसिल आउट, और इसे हम कैंसिल आउट कर सकते हैं या टू टाइम्स में, that means four pi upon में थ्री ए आपके पास क्वेश्चन का आंसर आ गया है। ओके, काफ़ी आसान कंसेप्ट आपके पास मिल रहे हैं। और लास्ट में आपका गिवन क्वेश्चन है 520 डिग्री। अब इसे कन्वर्ट कीजिए आप, तो सबसे पहले यहाँ पर हम लिख देने वाले हैं रेडियन मेजर के बारे में। टोटल रेडियन मेजर हमेशा ऊपर लिखेंगे और थ्री सिक्सटी डिग्री हमेशा नीचे, ये कैंसिल हो गया। फिर यहाँ से हम कैंसिल कराएंगे तो हम टू टाइम्स में या फोर टाइम्स में लेके जा सकते हैं डायरेक्टली एक के बारे में। तो यहाँ से हमें मिलने वाला है ट्वेंटी सिक्स पाई अपॉन में नाइन रेडियन। तो इस प्रकार से फर्स्ट क्वेश्चन आप लोग का कंप्लीट हो गया। इसमें सभी क्वेश्चन में क्या करना था, डिग्री टू रेडियन कन्वर्ट करना था। ओके, और इसका जो सेकंड क्वेश्चन आएगा उसमें रेडियन टू डिग्री कन्वर्ट करना है। इसमें कोई कंसेप्ट में अगर प्रॉब्लम हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख करके मैसेज कर सकते हैं। चलिए अब इसे सेकंड क्वेश्चन के ओर मूव करते हैं। इस क्वेश्चन हमें सीखने को मिलता है, इस क्वेश्चन जो फाइंड करना है रेडियन टू डिग्री निकालना है। पिछले क्वेश्चन नंबर वन में क्या करना था, डिग्री टू रेडियन कन्वर्ट करना था, और इसमें रेडियन टू डिग्री कन्वर्ट करना है। चलिए इसका सॉल्यूशन करते हैं, काफ़ी आसान है। फर्स्ट क्वेश्चन है आपको गिवन जो रेडियन के वैल्यू है सिक्सटीन और इलेवन अपॉन सिक्सटीन है, ये इलेवन अपॉन सिक्सटीन है। अभी हमें चाहिए क्या भाई, डिग्री मेजर चाहिए, तो लिख सकते हैं डायरेक्टली हम डिग्री मेजर। देखिए डिग्री मेजर जब ही आप लिखते हो, मैंने सिखाया है, हर बार सिखाया है कि टोटल वैल्यू को हमेशा बटा के ऊपर ले जाएंगे। तो टोटल डिग्री 360 डिग्री होता है, और मेजर में अगर हम बात करते हैं रेडियन का टू पाई होता है। और अब इसमें किससे मल्टीप्लाई करने वाले हैं, इलेवन अपॉन सिक्सटीन। चलिए कुछ कट कटा लेते हैं और फटाफट आपके पास कुछ रिजल्ट आने वाले हैं। और जैसे कि अभी हम लोग कुछ यहाँ से कैंसिल करेंगे तो वन एटी होने वाला है, और यहाँ से हम लोग टू से इसको कैंसिल करते हैं एट होने वाला है, और यहाँ पे नाइन्टी या फिर फोर से ही कैंसिल कर दीजिए तो फोर्टी फाइव और यहाँ पे फोर टाइम्स में। अभी आप देख सकते हैं forty five into eleven upon में पाई के वैल्यू बाबू two twenty two upon seven into four हो गया। अभी अपने पास जो रिजल्ट आने वाला है ये टू से कैंसिल आउट हो गया, सेवन ऊपर मल्टीप्लाई होने वाला है, सेवन अपॉन में two into four that means eight value आने वाला है। अब मल्टीप्लाई कीजिए तो आपको मिलने वाला है तीन सौ पंद्रह बटे में आठ, ठीक है। ये इतना आपके पास डिग्री है, बट क्या है ना कि आपका आंसर कभी अपॉन में नहीं आएगा, यानी कि आपको क्या करना पड़ेगा, इसको डिवाइड करके हम डिग्री, मिनट और सेकंड में ले जाना होगा। तो चलिए डिवाइड करते हैं, एट से हम डिवाइड करते हैं, कंसेप्ट सीखते हैं। तो हम डिवाइड कर सकते हैं इसको थ्री टाइम्स में। अब तीन बार में डिवाइड कीजिएगा तो यहाँ कितना बचने वाला है, तो सेवन सेवेंटी फाइव और ये नाइन टाइम्स में, यानी कि यहाँ कितना बच गया, थ्री हो गया। अभी अपने पास कितना है, कंप्लीट थर्टी नाइन डिग्री हुआ और हमारा रिमाइंडर कितना हुआ, थ्री लास्ट में। और अब क्या करेंगे, ये थ्री अपॉन एट मिनट यहाँ इसको मिनट में कन्वर्ट करेंगे तो सिक्सटी मिनट से, यानी कि इसका रिजल्ट कितना होगा, थर्टी नाइन डिग्री। अब देखिए यहाँ भी कैंसिल कराइए, यहाँ कैंसिल हो सकता है थर्टी या फोर टाइम्स में ले जा सकते हैं तो फिफ्टीन हो गया। तो आप देख सकते हैं तो ये आने वाला है फोर्टी फाइव अपॉन में two, that means twenty two minute और वन अपॉन में टू, फिर सिक्सटी हम सेकंड से डिवाइड करेंगे और फाइनली ये थर्टी में चला गया। और रिजल्ट कितना आ गया, thirty nine degree twenty two minute and thirty second answer. Total इतना डिग्री होगा, यानी कि आपको डिवाइड करके शो करना पड़ेगा, बिना डिवाइड किए ये नहीं होगा। एक बार फिर से बता दूं मैं कि यहाँ पे जो मैंने कैलकुलेशन किया है, ये जो कैलकुलेशन मैंने लाया है वो आपको सिखा देता हूँ ये कहाँ से है। तो ये जो है ना मल्टीप्लाई करेंगे तो पैंतालीस हो गया, पैंतालीस बट्टा में दो, तो डिवाइड कीजिएगा तो बाईस होल वन अपॉन टू आ गया। अब इसमें आप सिक्सटी से मल्टीप्लाई तो मिनट सेकंड सेकंड से कीजिएगा तो ये कितना आ गया, थर्टी, तो वहीं यहाँ पर कंप्लीट वैल्यू आ गया है thirty nine degree twenty two minute और थर्टी सेकेंड, इतना ही इसका कंप्लीट आंसर होगा। इसका सेकंड नंबर क्वेश्चन की ओर सॉल्व करेंगे, जहाँ पे माइनस फोर रेडियन आपके पास गिवन है क्वेश्चन को। अब इसे जब बाबू डिग्री में आप कन्वर्ट करोगे ना, डिग्री मेजर, तो जो क्वेश्चन नंबर वन को हमने जैसे सॉल्व किया था ना, सेम वैसे सॉल्व करेंगे। क्या करने वाले हैं, तो टोटल वैल्यू डिग्री का हमेशा बटा के ऊपर लेंगे, टू पाई नीचे, और किससे मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस फोर से। तो कट कराइए, यहाँ पर आ गया माइनस टू, that means ऊपर का हो गया सात सौ बीस डिग्री और बाईस बटा में सात, सॉरी हाँ सात सौ बीस नहीं ले, आसान होगा क्योंकि अभी भी हमें कैंसिल कराना है। तो देखिए ग्यारह हो गया और फाइनली तीन सौ साठ गुणा में सात अपॉन ग्यारह मल्टीप्लाई करेंगे तो छः होने वाला है यहाँ पे। तुरंत हम लोग मल्टीप्लाई करें, seven six the forty two होता है एंड फोर हमारा कैरी हो गया तो ट्वेंटी पच्चीस बीस टोटल आ गया। अब एक काम कीजिएगा, पच्चीस बीस में आप डिवाइड कीजिए ग्यारह से, देखिए ग्यारह दूने का बाईस, बत्तीस हुआ सीखना, फिर दो बार में ग्यारह दूने का बाईस, दस बार में, ओके, तो ग्यारह नवा निन्यानवे, कंप्लीट एक बचा। तो क्या लिखेंगे, कंप्लीट दो सौ उनतीस डिग्री एक बटे ग्यारह, और आप क्या करेंगे साठ मिनट से, फिर इसमें डिवाइड कीजिएगा तो रिजल्ट ट्वेंटी नाइन माना दो सौ उनतीस डिग्री ग्यारह पाँच बार में कटने वाला है, पाँच मिनट एंड पाँच इस बार रिमाइंडर और सिक्सटी से मल्टीप्लाई कीजिए सेकंड से, और फाइनली इस बार आने वाला है टू टू नाइन डिग्री पाँच मिनट, और भाई मल्टीप्लाई कीजिएगा तो तीन सौ आने वाला है, तीन सौ में ग्यारह से भागा दीजिए तो ग्यारह दूने का बाईस, आठ, ग्यारह सत्तर सतहत्तर, that means आपका जो रिजल्टेंट वैल्यू आया लगभग सत्ताईस मिनट सत्ताईस सेकेंड हुआ, ये अप्रोक्स आ गया।
तो इस प्रकार से आपने इस क्वेश्चन में क्या देखा कि भाई हमारे पास टोटल जो आंसर आने वाला है दो सौ उनतीस डिग्री पाँच मिनट सत्ताईस सेकंड, ये कंप्लीट आंसर होगा इसका। कैलकुलेशन इसका इसका सामने है जो हमने यहाँ पे भागा करके दिखाया। अभी इसे क्वेश्चन नंबर जब थ्री की ओर हम लोग सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे फाइव पाई अपॉन थ्री दिया हुआ है और ये काफ़ी आसान होगा डिग्री मेजर, because ये डायरेक्टली पाई से कैंसिल होने वाला है। तो हम लोग यहाँ लिख सकते हैं कि three sixty degree upon two pi into में five pi upon three, pi pi cancel out, और दो से ये कट गया थोड़ा बहुत एक सौ अस्सी टाइम में, और तीन से इसको कटा दिए साठ, यानी कि टोटल तीन सौ डिग्री आंसर हुआ। और इसी का जो फोर्थ नंबर क्वेश्चन है वो आपका आ रहा है सेवन पाई अपॉन में सिक्स। इसका अगर आपको डिग्री मेजर निकालना है, ये भी क्वेश्चन उतने ही इजी कंसेप्ट से बनाएंगे, तो तीन सौ साठ डिग्री बटा में दो पाई गुणा में सात पाई बटा में सौ, पाई से पाई कट गया और यह हुआ एक सौ अस्सी और ये कट गया तीन बार में, that mean दो सौ दस डिग्री। और इस प्रकार से अब क्वेश्चन नंबर टू पूरा पूरा सॉल्व हो गया। इसमें अब कोई भी क्वेश्चन नहीं बचा है, चार ही क्वेश्चन थे इसमें एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग और चारों क्वेश्चन का हमने सोल्यूशन बना दिया, यहाँ पे कंप्लीट हो गया। चलते हैं अब इससे क्वेश्चन नंबर दो की ओर मूव करते हैं। देखिए इस क्वेश्चन नंबर दो में काफ़ी आसान क्वेश्चन एमसीक्यू में बनने वाला है। देखिए एक गाड़ी का पहिया है, व्हील है, हम लोग हिंदी में कहेंगे कि पहिया है। जो खास बात यहाँ दिया हुआ है कि एक मिनट में, एक मिनट में कुल तीन सौ साठ बार घूमता है। कितना बार? तीन सौ साठ बार यहाँ पे ये घूर्णन कर रहा है। ये हम कह सकते हैं अगर इंग्लिश में बात करें तो in one minute number of rotation इसका जो है अब आपका मिलने वाला है थ्री सिक्सटी। अब बात बताइए एक मिनट में तीन सौ साठ बार घूम सकता है। आपको पढ़ाया गया है कि जब भी हम एक सर्कुलर रीजन में आएंगे ना तो हमारा जो मेजर आएगा वो हमेशा रेडियन में आता है, हमेशा रेडियन में काम करेंगे। और टोटल कंप्लीट रेडियन हमारा टू पाई रेडियन होता है। एक बात बताइए कि एक मिनट में तीन सौ साठ बार घूमता है तो एक सेकेंड में, therefore in one second number of rotation हमारा कितना होने वाला है। अब आप जानते हैं कि एक मिनट में, सीखे हम जानते हैं हम लोग कि वन मिनट में अगर हम लोग सेकेंड का रिलेशन बनाएं तो साठ साठ को इसमें सेकंड होता है, साठ से डिवाइड कर देंगे तो टोटल रोटेशन कितना हुआ। ठीक है बाबू, हिंदी में बात करिएगा ना तो एक सेकंड लिख लीजिएगा, जो बच्चे हिंदी मीडियम से होंगे उसको आप लोग लिख सकते हैं। एक सेकंड में, एक सेकंड में कितना घूमने वाला है तो छः बार, तो लिख सकते हैं ना, hence total measure of angle कुल कोण कितना बनने वाला, कुल कोण अब बताइए, एक बार में दो पाई टोटल हम जानते हैं कि कंप्लीट इसका कितना होता है, दो पाई रेडियन होता है। अब बताइए जब दो पाई रेडियन हम मल्टीप्लाई करेंगे तो टोटल कितना आने वाला है, बारह पाई रेडियन। हिंदी बाबू रेडियन का रेडियन ही लिखा जाता है। हमारा जो कुल कोण है, हाँ, तो ये टोटल वैल्यू हमारा आने वाला है, याद रहेगा। बहुत आसान था कंसेप्ट। देखिए एक व्हील है, एक चक्का है, एक पहिया है, एक मिनट में कुल 360 बार घूमता है। तो बात कह सकते हैं कि एक सेकंड में कितना घूमेगा, तो 60 से हम भगा देंगे, because एक मिनट में 60 सेकंड होता है। और जब ही ये कटा तो कितना आ गया, 6 आ गया अपने पास। अब यहाँ से क्या मिल गया कि एक सेकंड में कुल कितना बार घूम सकता है, 6 बार घूम सकता है। तो आप देख सकते हैं कि टोटल मेजर ऑफ एंगल इसका कितना होगा, तो एक बार यदि घूमता है, ध्यान दीजिएगा एक बार, तो कुल कितना बनाता है, दो पाई हमने बताया अभी। तो 6 बार घूमे तो कुल कितना बनाएगा, 12 पाई रेडियन। ठीक है, अब इसका हम 4 नंबर क्वेश्चन में हम लोग, अ, मूव करने वाले हैं। इसमें क्या बता रहा है कि एक सर्कल है, ओके, आप क्वेश्चन पढ़िएगा, इन सर्कल, यहाँ पर आपका जो रेडियस है ना वो दिया हुआ है ऑलरेडी 100 सेंटीमीटर, और लेंथ ऑफ आर्क वाला जो बना है ना अपना यहाँ पे, इसका वैल्यू दिया है 22 सेंटीमीटर। और ध्यान दीजिएगा आपसे क्वेश्चन का पूछा जा रहा है कि जो इसका सेंटर है ना, सेंटर यानी जो थीटा एंगल बन रहा है, इसका वैल्यू निकल, लेकिन किस मेजर में, रेडियन नहीं, क्योंकि पता है कि ऑलरेडी हमेशा ये रेडियन मेजर ही होता है, निकालना किसमें, डिग्री मेजर में। तो काफ़ी आसान है। अब आप बताइए, आपको पढ़ाया गया कि थीटा का वैल्यू क्या होता है, एल अपॉन आर, जानते हो कि एल अपॉन आर. अब बताओ एल यही ना है आपका, इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, एल, और इसे क्या बोलेंगे, आर. तो आपको पता है कि एल का वैल्यू टोटल कितना है, 22, और आर का टोटल वैल्यू कितना है, 100। तो इतना क्या है आपका, ये रेडियन है, जानते हैं। लेकिन हाँ क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, डिग्री मेजर में। तो भाई इसको जब डिग्री बनाएंगे तो पता है ना कि टोटल ये रेडियन मेजर से हम क्या बोलेंगे, angle A O B in degree measure अगर हम फाइंड करते हैं, ये एमसी का क्वेश्चन है, इसको लंबा नहीं ले जाएंगे, तो काफ़ी आसान होगा। डिग्री मेजर जब भी कन्वर्ट कीजिएगा, टोटल डिग्री बटा के ऊपर और रेडियन वाला वैल्यू नीचे, और रेडियन से आप क्या करेंगे, इसको डिवाइड कर देंगे। तो 0 से 0 कैंसिल, ये 5 बार में और ये 18 बार में, और फाइनली 2 से ये 9 बार में। अभी रुकेंगे तो 9 गुणे में 22 बटे में 22 है ना, गुणे में 5 बटा में 7, तो टोटल अपने पास कितना आने वाला है, 22 से 22 कट गया तो नौ गुणा सात बटा में पाँच कटाइए, तिरसठ बटा पाँच तो बारह पचे का साठ, बारह डिग्री, और 3 इसका जो आपका ना 5 से भागा दीजिएगा इसमें, तो 12 बटे में ये स-, आपका जाने वाला है, ठीक है। और तो फिर तीन के साथ हम क्या करने वाला है, तो तीन के साथ यहाँ पे हम पा-, पाँच देंगे और साठ मिनट से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये बारह बार में, और टोटल ये कितना बनाने वाला है आपको बारह डिग्री छत्तीस मिनट। ठीक है, बारह डिग्री छत्तीस मिनट का टोटल ये कोण बनाने वाला है। आइए इसके पाँच नंबर क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। इसमें क्या है बात समझिएगा। टोटल आप सर्कल का एक डायमीटर की बात कर रहे हैं, टोटल कितना है चालीस सेंटीमीटर। तो बताइए ये कितना हुआ बीस और ये बीस हुआ। और ये भी कहा जा रहा है कि इसका जो कॉर्ड है ना, ये देखिए ये कॉर्ड बना है, तो कॉर्ड का लेंथ भी कितना है ट्वेंटी सेंटीमीटर। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि भाई लेंथ ऑफ आर्क, ये जो लेंथ ऑफ आर्क है एल का वैल्यू आपको निकालना है। किसका निकालना है, एल का वैल्यू। अभी हम जानते हैं, आप देख सकते हो कि यहाँ ध्यान दो, यहाँ भी बीस है, यहाँ भी बीस है और यहाँ भी बीस है। इसका मतलब बाबू ये कौन सा ट्रायंगल बना, इक्विलेटरल ट्रायंगल। इक्विलेटरल ट्रायंगल में प्रत्येक एंगल कितने का होता है साठ का। समबाहु त्रिभुज में सभी एंगल कितने का बनेंगे साठ डिग्री में। तो सिंपली हम यहाँ कह सकते हैं कि अपने पास क्या है भाई कि since O A is equal to O B is equal to A B, therefore triangle A B C के बारे में हमें क्या मिल गया, या हम डायरेक्टली बात कर सकते हैं कि एंगल ए ओ बी का, ए ओ बी का टोटल वैल्यू कितना हो गया बाबू, तो ये हुआ आपका सिक्सटी डिग्री। कैसे बाबू, कैसे कि समबाहु त्रिभुज यानी कि, अ, इक्विलेटरल ट्रायंगल यहाँ पे फॉर्म कर रहा है। और जब सिक्सटी डिग्री हुआ तो फाइनली हम इसे कन्वर्ट कर सकते हैं रेडियन में। तो भाई डिग्री को रेडियन में two pi upon three sixty into में सिक्सटी, अब मल्टीप्लाई कर गए तो सिक्सटी टाइम में यानी कि थ्री। अब इतने पास क्या आ गया अपने पास पाई बाई थ्री, और ये क्या है अपना थीटा है। ओके, अब क्या चाहिए हमें, एल चाहिए। हम जानते हैं पहले theta is equal to L upon R. बताइए एल चाहिए तो कितना हुआ थीटा इंटू आर. थीटा कितना अपने पास पाई अपॉन थ्री, और रेडियस कहाँ है बाबू, यहाँ पे रेडियस कितना है ट्वेंटी सेंटीमीटर, तो ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर दिया, तो टोटल वैल्यू कितना है two pi upon three centimetre. ये आपका हुआ लेंथ ऑफ आर्क। काफ़ी इजी कंसेप्ट है, किसी भी क्वेश्चन को लॉन्ग नहीं, सभी एमसीक्यू क्वेश्चन है, बहुत इजी कंसेप्ट से बनाना होगा हमें। चलते हैं इसके क्वेश्चन नंबर छः की तरफ। इसमें क्या है ना वो देखिए दो अलग अलग सर्कल है, सीखेगा इसमें छः में दो अलग अलग सर्कल है। अब मान लीजिए कि रेडियस आर वन ले लीजिएगा, एक का क्या है भाई आर टू ले लीजिएगा। एक खास बात है कि दोनों का लेंथ ऑफ आर्क आपस में क्या है सेम है, यानी कि एल और एल दोनों रहेगा, लेकिन एंगल चेंज हो रहा है। एक में सेवेंटी फाइव का बन रहा है तो एक में सिक्सटी का बन रहा है। ध्यान दीजिएगा एंगल जो है थोड़ा थोड़ा चेंज हो रहा है। एक में सेवेंटी फाइव, सॉरी, पहले वाला सिक्सटी दिया हुआ क्वेश्चन में, नहीं तो रेशियो गड़बड़ा जाएगा अपना। सेवेंटी फाइव, सिक्सटी डिग्री और सेवेंटी फाइव डिग्री दो अलग अलग एंगल दिए हुए हैं। और आपसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि फाइंड द रेशियो, रेशियो किसका रेशियो भाई, कितना के रेशियो में डिवाइड हो रहा है, सॉरी हमें क्या निकालना है, R one and R two के बीच का एक रिलेशन फाइंड करना है।
रेडियाई के बीच का हमको रिलेशन आना, R one and R two के बीच का जो रेडियस है, दोनों रेडियाई या दोनों सर्कल का, उनका रेशियो फाइंड करना है। तो भाई अपने पास हम पहले से जानते हैं कि इसका देखो ये एमसीक्यू में काफ़ी आसान से बनेगा। ये या जो थीटा है अपने पास, इसको वर्क करें, थीटा है ये, थीटा वन करते हैं, इसको हम लोग थीटा टू करेंगे। अपने पास पता है कि थीटा इज इक्वल टू आप जानते हैं, सॉरी अभी आप, अ, थीटा का वैल्यू हमने सिखाया कि एल अपॉन आर होता है, ये थीटा वन है, और यहाँ भी थीटा टू कितना होगा, एल अपॉन आर होगा। तो ये आर वन है और ये are to है, दोनों को हमने लिख लिया। हमें रेशियो, रेशियो चाहिए ना, तो आर वन पहले और are to बाद में होना चाहिए। इसका मतलब है कि हमें किससे किससे डिवाइड करना होगा, हम यहाँ से आर वन निकाल सकते हैं। आर वन का वैल्यू कितना आता है, एल अपॉन थीटा वन, और are to का वैल्यू कितना, कितना आएगा, एल अपॉन थीटा टू। अब simple R one R two का जब रेशियो निकालिएगा, एल अपॉन थीटा वन और एल अपॉन थीटा टू, देखिए एल एल कट गया, और थीटा वन का वैल्यू कितना है टोटल, ध्यान दीजिएगा, तो one upon sixty degree into में seventy five degree upon one, cancel कराइए, चार और पाँच, फाइव अपॉन फोर। इस प्रकार से बाबू आपका रेशियो कितना आ गया, आर वन are to का जो रेशियो है फाइव अपॉन फोर का रेशियो है। चलिए अब हम इसके क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करते हैं। इसमें क्या है ना, खास बात ध्यान देना, एक पेंडुलम है, पेंडुलम से क्वेश्चन बनाया हुआ है। तो देखिए पेंडुलम के लिए हम ऐसे दिखा सकते हैं और डॉटेड कर सकते हैं। पेंडुलम हमेशा बाबू ये जो यहाँ फॉर्म करेगा पेंडुलम, वो हमेशा आपका क्या बनाएगा, आर्क बनाएगा। ध्यान दीजिएगा पेंडुलम में 75 सेंटीमीटर इसका लेंथ फिक्स कर दिया गया है और इसमें अलग अलग क्वेश्चन दिए गए हैं। तो पेंडुलम के अकॉर्डिंग हमारा एल का वैल्यू कितना है, रेडियस कितना है बाबू, 75 सेंटीमीटर, ये फिक्स हो गया। अब फर्स्ट क्वेश्चन में लेंथ ऑफ आर्क 10 सेंटीमीटर दे रहा है, अलग अलग क्वेश्चन में लेंथ ऑफ आर्क जो है चेंज कर रहा है, 10 सेंटीमीटर, 15 सेंटीमीटर एंड 21 सेंटीमीटर। अब यहाँ पे एल के वैल्यू 10 सेंटीमीटर दिया है और हमें क्या चाहिए, एंगल जो टोटल फॉर्म कर रहा है थीटा निकालना। तो भैया हमको पता है कि theta is equal to L upon R, value put कीजिए तो ten upon seventy five cancel out कराइए, तो यहाँ से दो अपॉन में पंद्रह, ये क्या आ गया रेडियन में, एक आंसर। सेकंड इसे क्वेश्चन जो है वो आपके पास एल का वैल्यू चेंज करके कितना दे दिया, पंद्रह सेंटीमीटर, थीटा निकालिएगा एल अपॉन आर, और ये आ गया पंद्रह बट्टे में पचहत्तर, कैंसिल कराइए तो एक बट्टे पाँच रेडियन हो गया। और इसका लास्ट क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर थर्ड है, इसमें क्वेश्चन आपका दिया हुआ है यहाँ पे रेडियस आपका, लेंथ ऑफ आर्क एल जो है 21 सेंटीमीटर है, तो यहाँ थीटा की वैल्यू वही अब एल अपॉन आर होगा, 21 अपॉन में 75, कैंसिल कटा ये थ्री से, तो ये आने वाला है seven upon twenty five radian, ये आपका आंसर आ गया। तो इस प्रकार से आपका टोटल 3.1 में 7 क्वेश्चन हैं और ये सातों के सातों क्वेश्चन हमने कंप्लीट कर दिया। अगर किसी भी क्वेश्चन में कहीं भी डाउट लगे तो आप डायरेक्टली पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में।